Hello students, welcome back to VBH classes. तो बच्चों CBSE 2023-24 का क्वेश्चन नंबर 18 कर रहे हैं हम। अब 5% solution of Na2SO4.10H2O जिसका molecular weight दे रखा है बच्चों 322 is isotonic. Isotonic क्या होते हैं? सबसे पहले जो जो बच्चों गिवन होता है ना उससे हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। isotonic क्या होता है? जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर बच्चों सेम हो। ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है, जिसको पाई बोलते हैं, वो क्या हो, सेम हो। अब दो चीजें दे रखी हैं, एक इधर दे रखा है देखना Na2SO4.10H2O, ओके, और एक जगह उसने दे रखा है non electrolytic volatile substance X, तो एक जगह मैं लिख दूंगा X, ओके। अब देखना इसका गिवन वेट कितना दे रखा है, 5% मतलब 5 ग्राम, ओके, और इसका molecular weight कितना दे रखा है बच्चों हमारे पास 322 ग्राम पर मोल ये दे रखा है। इसका गिवन वेट बच्चों कितना दे रखा है देखना इधर 2 ग्राम। कैसे सर पता चला, यहाँ पर 2% लिखा हुआ है। इसका molecular weight तो बच्चों हमको उसने कहा है निकालो। अब देखो फॉर्मूला क्या लगना है, isotonic मतलब क्या होता है, पहली बात तो ऑस्मोटिक प्रेशर। अब ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला क्या था, pi is equal to I C R T, ये होता है ऑस्मोटिक प्रेशर का। अब दो सॉल्यूशन का ऑस्मोटिक प्रेशर बच्चों सेम है, सेम का मतलब क्या होगा यहाँ पर pi one is equal to pi two, मतलब इसका जो आई सी आर टी होगा बच्चों वही इसका आई सी आर टी, दोनों सेम होने चाहिए, दोनों के दोनों सेम होने चाहिए। तो बस वैल्यू पुट करनी है और हमको बच्चों मोलर मास निकालना है। मोलर मास मतलब ये वाली चीज निकालनी है, तो वैल्यू पुट करो। अब देखो ये तो हमारे पास आई की वैल्यू कितनी होगी यहाँ पर, क्योंकि Na2SO4 है। अब Na2SO4 को ब्रेक करें जरा, इधर वाली साइड में लिखूंगा Na2SO4 को अगर मैं ब्रेक करूं तो बच्चों 2Na पॉजिटिव बनता है और एक सल्फेट आयन बनता है। तो मतलब टोटल नंबर ऑफ 2 और प्लस 1 कितने हो गए, 3। तो आई की वैल्यू बच्चों हमारे पास इधर कितनी होगी, 3। इधर उसने नॉन इलेक्ट्रोलाइट दिया है, नॉन इलेक्ट्रोलाइट दिया है तो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, I value here 1। Non electrolyte का मतलब देखो यहाँ पर गिवन है ना नॉन इलेक्ट्रोलाइट, ये देखो तो नॉन इलेक्ट्रोलाइट मतलब आई की वैल्यू कितनी होगी हमारे पास 1। तो इसी तरह से अब देखना आर बच्चों दोनों में कैंसिल ही हो जाएगा, आर कैंसिल हो जाएगा, टी कैंसिल हो जाएगा, ये लो आर और आर कैंसिल हो गए, टी और टी कैंसिल हो गए। अब देखना ध्यान से, इसको और ओपन करके लिखना है हमने, देखना इधर ध्यान से। अब देखो आई की वैल्यू पुट करो 3 इंटू सी, सी क्या है हमारे पास कंसंट्रेशन, सी क्या है कंसंट्रेशन, तो क्या लगाएंगे हम formula, given mass by molar mass, volume दोनों का कैंसिल हो जाएगा। ये रहा given mass by molar mass, molar mass कितना गया 322। और इधर भी बच्चों आई की वैल्यू क्या है 1, 1 है, बट सी कितना है, गिवन मास कितना है 2 अपॉन मोलर मास, यही तो कैलकुलेट करना है मोलर मास।
ध्यान से सी को कैसे सॉल्व करा देख लो, ये पहले वाला सी आ गया हमारे पास, जो लेफ्ट साइड में हमारे पास है ये वाला, आई की वैल्यू तो लिख ली, सी क्या था हमारे पास number of moles upon volume of solution in litre, इधर भी क्या आ गया number of moles upon volume of solution, volume volume cancel हो गया, ओके isotonic है। अब इसको क्या लिखेंगे, given mass divided by molar mass, और इसको भी क्या लिखेंगे, given mass divided by molar mass. अब गिवन मास बच्चों कितना था 5, मोलर मास कितना है 322, इधर गिवन मास कितना है 2 ग्राम, मोलर मास ही तो पूछा है, तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो और जल्दी से 2 into three twenty two divided by three into five. बच्चों ये सिंपल सी कैलकुलेशन है, इसको सॉल्व करना है और हमारा जो आंसर इससे मॉलिक्यूलर मास निकल के आएगा वो आएगा 42.9 ग्राम। कितना आएगा 42.9 ग्राम, और अगर अप्रॉक्स देखना है तो वो 43 ग्राम आएगा। तो इस तरह से हमको ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। याद रखना है बच्चों, आर टी तो सीधा कैंसिल हो गए हमारे पास यहाँ पर, और सी में से भी वॉल्यूम कैंसिल हो गया, ये देखो ये वाला वॉल्यूम कैंसिल है, तो नंबर ऑफ मोल्स को ओपन करके यहाँ पे लिखा है given mass by molar mass, given mass by molar mass. ध्यान रखनी है चीजें, क्योंकि वहां पर जब भी कभी आंसर की भी दे रखी होती है तो हमको समझ क्यों नहीं लगता, क्यों? क्योंकि उन्होंने शॉर्ट स्टेप्स लिखे होते हैं, 2 नंबर का न्यूमेरिकल डाला है उन्होंने, तो इसके अकॉर्डिंग ये इतनी एक्सप्लेनेशन इनफ है। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।